यूपी के लखीमपुर खीरी में शारदा नदी का जल स्तर बढ़ गया है, जिससे ग्रामीण भयभीत होकर सुरक्षित स्थानों की ओर पलायन करने लगे हैं। हालांकि प्रशासन द्वारा बाढ़ को रोकने का कार्य जारी हो गया है। बाढ़ ग्रसित गांव बझेड़ा का हाल जानने क्षेत्रीय बीजेपी विधायक अमन गिरी पहुंचे और स्थिति का जायजा लिया और ग्रामीणों को शासन प्रशासन द्वारा मदद मिलने को कहा। साथ ही कहा कि बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों पर सरकार पैनी नजर बनाए हुए है।
हमारा जो ये बिजवा जो क्षेत्र है, इसका जितना भी पूर्ण क्षेत्र बाढ़ से पीड़ित रहता है, वर्षों वर्ष ग्रसित रहता है, उस पर बाढ़ आने से पहले से भी और अभी भी पूरी पूरी तरीके से उस पर नज़र रखी जा रही है। जहाँ पहले काम हो सकता था वहाँ पहले कराया गया, जहाँ अभी ज़रूरत पड़ रही है प्रशासन से, सरकार से जितनी भी हम लोग मदद ले सकते हैं वो ली जा रही है, करी जा रही है। हम लोग का यही प्रयास रहेगा जितना इस बार हम लोग बाढ़ से बचा ले जाएंगे, ताकि हम लोग आगे आने वाली परियोजनाओं को अभी से तैयारी करके चलें और अभी से उसका एक खाका तैयार करके चलें, ताकि आगे आने वाले वर्षों में जो हम लोगों ने एक मन में अभी से सोच के रखा है उसको पूरा कर सकें। लेकिन अभी हमारी प्राथमिकता ये है कि जो भी हमारे बाढ़ से छूते हुए, नहर से छूते हुए जितने भी गांव हैं उनको कैसे बचाया जा सके और जो वहाँ पे ग्रामवासी हैं, गांववासी हैं, उनको कितने अच्छे से हम लोग सुविधाएं दे सकें ताकि उनको कम से कम परेशानी हो।
जी, ग्रामीणों का ये भी कहना है कि यहाँ पे जो कर्मचारी आए हैं तो बता रहे हैं यहाँ पे कटान नहीं होगा, इस पर क्या कहेंगे?
हाँ हाँ, कटान होगा नहीं होगा ना वो कह सकते हैं ना गांव वाले कह सकते हैं, लेकिन कटान ना हो इसके लिए तैयारी इनको भी पूरी करनी है। ये कह रहे हैं कि नहीं होगी, वो ऐसा नहीं है, उनको तैयारी फिर भी करनी है। इसीलिए ये लोग काम लेकर भी आए, इनको काम करना भी है, गांव वालों को बचाना भी है। कटान हो ना हो, देखिए दैवी आपदा है, उससे कोई नहीं बच सकता, लेकिन हमारी कोशिश ना हो, हमारी तैयारी ना हो, ये हमारी विफलता है। कोशिश में कहीं कमी नहीं होनी चाहिए, तैयारी हमारी पूरी रहनी चाहिए। उसमें पूरा पार्टी, पूरा सब लोग साथी, सब लोग।